Hi guys welcome back to my channel मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉप थ्री साइन के बारे में जो आपको ये बताते हैं कि आप universe के साथ Align हो। Universe से Align होने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आज आप universe से Align हो और आप सोच रहे हो कि मैं हमेशा पॉजिटिव रहूँगा। दरअसल ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ये एक कंटिन्यू प्रोसेस है जिसे आपको रोज़ फॉलो करना चाहिए। मान लीजिए आज आप यहाँ पे हो पर आप कल यहाँ ना आ जाए, इसके लिए आपको पूरी तरह अपने आप को एक पॉजिटिव हाई वाइब्रेशन एनर्जी में बनाए रखना है, एक कंटिन्यू प्रोसेस में लगे रहना ताकि आप पूरी तरह अपने कदम जमा के वहीं खड़े रहें जहां आप हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट साइन शेयर करूंगी जिससे आपको ये पता चलेगा कि आप universe के साथ पूरी तरह वाइब्रेशनली Align हो या नहीं हो। सबसे पहला साइन ये होता है, आपको अपने मन के अंदर ना एक बहुत शांति सा अनुभव फील होता है और ये शांति इतनी सुकून देती रहती है ना आपको कि आप इसमें पूरी तरह खोए रहते हो। आपको एक परम शांति का अनुभव अपने मन के अंदर, अपने पूरे शरीर में फील होते रहता है और अपने अगल बगल वाले वातावरण में भी आपको ये सुकून फील होते रहता है। चाहे आपके पास अभी इस समय कितनी भी बड़ी टेंशन क्यों ना, पर ये अगर आपको फील हो रहा है ना तो आप एक बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशनल और प्योर स्टेट में अभी इस वक्त हो। आप universe से पूरी तरह खुद को अभी Align कर चुके हो। और साइन नंबर टू, आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट, पॉजिटिव और हैप्पी फील करते हो। आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अच्छे विचारों को सोचते रहोगे और अच्छे विचारों को आप इस कदर तक सोचते रहते हो ना कि आप इतने शांत और अमेजिंग फीलिंग में होते हो ना कि आपके सामने कहीं कुछ नुकसान भी हो जाए कभी भी आपको कोई गुस्सा नहीं आता। आपके आगे आपको कोई भी हर्ट करने वाली बात कोई इंसान क्यों ना कहते, पर आपको कभी भी बुरा फील नहीं होता है, क्योंकि आप एक ऐसी स्टेट में हो ना जहां आपको ये सारी फीलिंग टच नहीं कर सकती। आप बहुत ज़्यादा pure powerful high vibrational energy के साथ खुद को Align कर चुके हो। और साइन नंबर थ्री, आप मन के अंदर ये फील करते रहते हो हमेशा कि मेरे साथ universe है और मेरे साथ जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। आप एक के बाद एक अपनी टेक्निक भी डन करते रहते हो और उस टेक्निक को डन करने के बाद अपनी विश के बारे में ज़्यादा टाइम नहीं सोचते हो। आप इस तरह से अपनी टेक्निक को डन करते हो कि इस मोमेंट आपने अपनी इस टेक्निक को डन किया और इसे बंद करके universe को सौंप दिया। आप पूरी तरह उस सरेंडर वाली स्टेट में रहते हो जहां आपको ये पता रहता है कि मुझे ये चीज़ मिल चुकी है। एक सुकून वाली फीलिंग के साथ आप रहते हो और पूरी तरह अपने मन के अंदर इस पॉजिटिव एनर्जी को पकड़े रहते हो। जब जब आप इस तरह की प्योर स्टेट में रहते हो ना, तब क्या होता है, आप 10-15 दिन ही किसी टेक्निक को डन करते हो और आपकी विश मैनिफेस्ट हो जाती है। आपने खुद को पूरी तरह उस डिवाइन पावर के साथ एक कर लिया, universe के साथ खुद को Align कर लिया। और जब आपने इतना बड़ा काम कर लिया तो क्या होगा, वो सारी चीज़ें जिन्हें आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो वो आपकी ओर खिंचना शुरू हो जाती है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.